किसी छोटे से गांव में एक गरीब किसान रामदयाल अपने परिवार के साथ रहता था। रामदयाल के पास थोड़ी सी जमीन थी जिसमें वह खेती करके अपने परिवार का पेट पालता था। परिवार की आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी, लेकिन रामदयाल और उसकी पत्नी सुनीता ने कभी अपनी कठिनाइयों को अपनी बेटी के सपनों के आगे नहीं आने दिया। रामदयाल की बेटी नेहा बचपन से ही पढ़ाई में बहुत तेज थी। गांव के स्कूल में वह हमेशा अव्वल आती थी। उसके शिक्षक भी उसकी बुद्धिमत्ता की तारीफ करते थे। हालांकि घर की गरीबी के चलते उसकी पढ़ाई जारी रखना मुश्किल हो रहा था, लेकिन नेहा ने हार नहीं मानी। उसने दिन रात मेहनत करके अपनी पढ़ाई को जारी रखा। नेहा के मन में एक ही सपना था, एक दिन I P S अफसर बनकर देश की सेवा करना। परंतु गांव के लोग और रिश्तेदार उसकी इस सोच का मजाक उड़ाते थे। किसान की बेटी और I P S, ये नामुमकिन है। लोग अक्सर ऐसा कहकर उसे हतोत्साहित करते थे, लेकिन नेहा और उसके माता पिता ने कभी हिम्मत नहीं हारी। रामदयाल ने अपनी पूरी कोशिश की कि नेहा की पढ़ाई में कोई कमी ना आए, भले ही इसके लिए उसे अपनी जमीन का एक हिस्सा बेचना पड़ा। नेहा ने कड़ी मेहनत से पढ़ाई की और उसे सरकारी कॉलेज में प्रवेश मिल गया। यहां तक पहुंचने के लिए उसे कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, लेकिन उसके इरादे पक्के थे। कॉलेज की पढ़ाई के बाद उसने सिविल सर्विस परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी। दिन रात बिना थके वह पढ़ाई करती रही। उसकी मेहनत का फल उसे तब मिला जब उसने सिविल सर्विस की परीक्षा में शानदार सफलता हासिल की और I P S अफसर बन गई। जब गांव में यह खबर फैली कि नेहा I P S अफसर बन गई है, तो पूरा गांव हैरान रह गया। जो लोग कभी उसे हतोत्साहित करते थे, वही लोग अब उसकी तारीफ करने लगे। नेहा ने अपनी मेहनत और लगन से यह साबित कर दिया कि अगर इरादे मजबूत हो तो कोई भी मुश्किल रास्ता पार किया जा सकता है। नेहा अब एक सफल I P S अफसर है और उसने अपने माता पिता का सिर गर्व से ऊंचा कर दिया है। वह अपने गांव की लड़कियों के लिए एक मिसाल बन गई है, जिससे यह सीख मिलती है कि चाहे परिस्थितियां कितनी भी कठिन क्यों न हो, मेहनत और आत्मविश्वास से हर सपना साकार किया जा सकता है। कहानी हमें यह सिखाती है कि गरीबी या कठिनाइयां कभी भी सपनों के आड़े नहीं आ सकती, यदि हम मेहनत और दृढ़ संकल्प के साथ अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।